तो सीमा की सुरक्षा को लेकर तमाम तरह की कोशिश है की जारी क्योंकि ये नापाक पाक बाज आने वाला नहीं है लेकिन उनके लिए क्या कहेंगे जो देश में बैठे हैं, देश की खाते हैं और देश के खिलाफ साजिश में शामिल हो जाते हैं जैचन जो उसी थाली में छेट कर रहा है जिसमें उन्हें खाना मिल रहा है हम बात कर रहा है आए दिन साब में आ रहे पाकिस्तानी दलालों की अब राजस्थान भी इससे अचूता नहीं रहा यहां भी कई संदिक्ट पकड़े जा रहे हैं जिनसे पूछताज का दौर जा रहे हैं रेपोर्ट देखिए नापाग निशाने पर राजस्थान आपके शहर में घूम रहे शैतान बॉर्डर पर सब कुछ ठीक नहीं मरुधरा में कितने जैचन भारत पाकिस्तान के बीच बढ़ रहे तनाव को देखते हुए सरहदी जिले जैसल मेर में पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है सम्वेदन शील इलाकों में सुरक्षा विशेश रूप से बढ़ा दी गई है भाँ अन्य इलाकों में भी सुरक्षा कड़ी कर दी गई है बताने कि सरहदी जिले में रोजाना किसी ना किसी संदिक्त को दबोचा जा रहा है भाँ पुलिस उस पर लगातार कारवाई कर रही है बात सता इस परवणी से करते हैं जब नाचना में सुरक्षा एजेंसियों ने एक संदिक्त युवक को पकड़ा था। वही उसके एक दिन बाद जैसल मेर के दो अलग थाना क्षेत्रों में पुलिस ने दो संदिक्तों को गिरपतार किया। वही आज भी सीमावर्ती इलाके से सीमा सुरक्षा बल के पितापुत्र सहित तीन संदिक्तों को हिरासत में लिया गया है। पिर भी जैसल मेर शेहर में इन संदिक्तों की संख्या में हुए अचानक इजाफे से सुरक्षा वेखूफिया एजेंसिया सजग नहीं है। सूत्रों ने बताया कि ये संदिक्तों का मुख्य अड़ा जिला मुख्याले परिस्तित अतीम महत्वपूर्ण सामरिक ठिकानों के आसपास बना रहता है। कुछ दिन पहले तक सीमावर्ती कुछ गाओं में पाकिस्तान मोबाइल नेटवर्क के सिगनल आते थे। लेकिन पिछले तीन दिनों से ये सिगनल अब नहीं आ रहे है। इन सिगनलों के घुसपैटियों की और से उप्योग किये जाने की आशंका रहती है। जिसे ट्रेस किया जाना मुश्किल होता है। सूर्यवीर सिंग तवर, फर्स्ट इंडिया न्यूस, जैसल मेर।